नमस्कार साथियों, मैं आचार्य रमेश धस्माना आपका स्वागत करता हूं मेरे इस वीडियो चैनल जिसका नाम है jyotishdrishti. साथियों, मैं आपका आभारी हूं कि आप मुझे इतना प्रेम दे रहे हैं और मेरे वीडियो को इस प्रकार से लाइक कर रहे हैं। साथियों, आइए आज आपको आ, एकादशी जिसका नाम है मोक्षदा एकादशी उसके विषय में बताएं। एकादशी मोक्षदा क्यों है? यह मंगसिर मास के शुक्ल पक्ष को मोक्षदा नाम से प्रसिद्ध है। इसी दिन भगवान श्री कृष्ण ने महाभारत युद्ध प्रारंभ होने से पूर्व मोहित हुए अर्जुन को श्रीमद् भागवत गीता का उपदेश दिया था। इस दिन श्री कृष्ण व गीता की पूजन इत्यादि करके उसका पाठ करना चाहिए। गीता में भगवान श्री कृष्ण जी ने कर्मयोग पर विशेष बल दिया तथा आत्मा को अजर अमर अविनाशी बताया है। जैसे पुराने वस्त्र छोड़ करके नए वस्त्र धारण कर लेती है आत्मा, पुराने शरीर को छोड़कर उसी प्रकार से नए शरीर में वर्ण कर लेती है। mokshada ekadashi के दिन मिथ्या भाषण, चुगली तथा अन्य दुष्कर्मों का त्याग करना चाहिए। भगवान दामोदर की धूप दीप नैवेद्य से पूजा करनी चाहिए। ब्राह्मण भोजन कराकर दान आदि देने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। इस दिन एकादशी मोक्षदा जो भी भगवत गीता का पाठ करता है, भगवान कृष्ण उसे अपने श्री चरणों में वास कर दे देते हैं। इसलिए इस एकादशी का नाम mokshada ekadashi पड़ा है। इस दिन विशेषतः फलाहार करके और भगवान को जल अर्घ अर्पण करके तब जो है भोजन करना चाहिए। ऐसा कर्म करने से निश्चय ही मनुष्यों को मोक्ष की प्राप्ति होती है। जिस प्रकार से भगवान कृष्ण जी ने अर्जुन के मोह को भंग किया था, उसी मोह भंग के द्वारा उसको मोक्ष की प्राप्ति हुई थी कि हे अर्जुन, तेरा कार्य है कि रण क्षेत्र में और युद्ध क्षेत्र में अपने मन को एकत्रित करके आप युद्ध करो, बाकी तो उसके ऊपर छोड़ दो, वो परमात्मा सफलता देगा। ऐसे भावों के द्वारा भगवान कृष्ण जी ने अर्जुन के मोह को त्याग किया था। इसी नाम से भगवान ने अर्जुन को जो है मोक्ष प्रदान किया था। इस एकादशी के दिन यह पर्व जो जो मनाता है, जो जो ध्यान देता है, उसको मोक्ष की प्राप्ति होती है। इन्हीं शब्दों के साथ में अपनी वाणी को विराम देता हूँ। तब तक के लिए नमस्कार। अगले वीडियो में फिर आपको ज्ञान की चर्चा के साथ में ले चलेंगे। तब तक के लिए नमस्कार।